नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji 2.0 पर। हमारा सेकंड चैनल है, तो जो लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हमारा एप्लीकेशन है DEAR GURUJI, इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने आप सभी के लिए हिंदी का, रीजनिंग का टेस्ट सीरीज बना रखा है। हिंदी की मेरी खुद की बुक है जो कि आपकी बीएड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है, तो आप लोग इस बुक को जो है देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करना है तो आप सभी को आ, इस ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो आज का जो पहला प्रश्न है, पहला क्वेश्चन है, देखिए आपके सामने ये रहा और जवाब दीजिएगा, I N S Arihant निम्नलिखित में से क्या है। चलिए इसका जवाब जो देते हुए चलेगा, I N S Arihant जो है निम्नलिखित में से क्या है, और सभी लोग इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे, इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा। चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो I N S Arihant की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका एक पनडुब्बी है। क्या भाई आपका एक पनडुब्बी है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जितने लोग ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के प्रथम विमान वाहक I N S Vikrant को कब सेवा मुक्त किया गया। ये अच्छा प्रश्न है। भारत के प्रथम विमान वाहक I N S Vikrant को कब सेवा मुक्त किया गया? तो याद रखिएगा 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में जो इसको निर्मुक्त कर दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत ने डॉट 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 नामक मानव रहित लक्ष्य भेदक विमान विकसित और डिजाइन किया है और उसके मानव रहित हवाई वाहन यानी कि यूएवी उड़ान का सफल परीक्षण भी कर लिया है। तो वो कौन कौन से हैं? निशांत, लक्ष्य और, और अस्त्र। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो अभी तक अगर देखा जाए तो भारत ने निशांत नाम का और लक्ष्य नाम का, ठीक है, मानव रहित जो है भेदक विमान जो है विकसित किया है और इसको डिजाइन किया है। तो इसके मानव रहित हवाई वाहन की उड़ान उड़ान जो है बेसिकली परीक्षण भी कर लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग डी जवाब दे रहे हैं, केवल एक और दो, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट रहेंगे। इसको किसने किया भाई? डीआरडीओ ने किया है। डीआरडीओ रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ने किया है। अगला क्वेश्चन, भारत में छोटी दूरी यानी कि शॉर्ट रेंज का सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र कौन सा है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, इसका जवाब देते चलेगा। भारत में छोटी दूरी का सतह से हवा में, सतह से हवा में ध्यान देखिएगा, सतह से हवा में त्रिशूल हो जाएगा, ये चीज़ याद रखिएगा। त्रिशूल जो है सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। 1989 में पहली बार इसका प्रक्षेपण किया गया था और अल्प दूरी के इस प्रक्षेपास्त्र की जो मारक क्षमता है वो 500 मीटर से 9 किलोमीटर तक है। 500 यानी कि आधे किलोमीटर से लेकर 9 किलोमीटर तक है, इसको याद रखिएगा। इसके अलावा अस्त्र, अस्त्र जो है हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है, 25 किलोमीटर से 40 किलोमीटर इसकी जो है क्षमता है। आकाश की बात करते हैं तो ये सतह से हवा में, सतह से हवा में मार करने वाला जो है प्रक्षेपास्त्र है। पृथ्वी की बात करते हैं तो ये सतह से सतह में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि एक भारतीय हल्के लड़ाकू विमान का नाम क्या है? डॉट डॉट डॉट, एक भारतीय हल्के लड़ाकू विमान का नाम क्या है? चेतक, तेजस, रुद्र और ध्रुव। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह का एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर जरूर से जरूर आपके पेपर में आता है। तो तेजस, तेजस जो एक हल्का लड़ाकू विमान है, तो ये भारत में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स एच ए एल जो है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा जो है विकसित किया गया एक इंजन है और एक सीट वाला लड़ाकू विमान है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जितने लोग जवाब दे रहे हैं बी वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, सतह से हवा में मार करने वाला आकाश मिसाइल का परीक्षण कहाँ से किया गया था? सतह से हवा में मार, देखो आकाश के बारे में मैंने अभी आपको बताया था, ये सतह से हवा में मार करता है और इस मिसाइल का परीक्षण जो है कहाँ से किया गया था? तो दोस्तों याद रखिएगा अब्दुल कलाम द्वीप के द्वारा, ठीक है, यहाँ से किया गया था। अब्दुल कलाम द्वीप, व्हीलर द्वीप के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं और यहाँ से किया गया था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग बी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, मारीच क्या है? क्वेश्चन नंबर 344 है मारीच। मारीच जो है आपका क्या है? तो भाई मारीच जो है एक टारपीडो है, टार-, उन्नत टारपीडो रक्षा प्रणाली है जो कि नवंबर 2015 में भारतीय नौसेना को सौंपी गई थी। तो यहाँ पर जितने लोग ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, भारत में निर्मित टैंक का नाम बताइए क्या है? भारत में निर्मित टैंक का नाम बताइए क्या है? क्वेश्चन नंबर 345 है, जवाब देते हुए चलिएगा। भारत में निर्मित टैंक यहाँ पर बताइए कौन सी हो जाएगी? अर्जुन। अर्जुन जो टैंक है ये भारत में निर्मित मुख्य बैटल टैंक है, एमबीटी जिसको बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका मेन बैटल टैंक होता है, ठीक है, अर्जुन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 346 की, तो एच ए एल के द्वारा डिजाइन किया गया भारत का पहला स्वदेशी विमान कौन सा है? चलिए इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे, इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 346 है और जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया। तो एच ए एल के द्वारा डिजाइन किया गया भारत का पहला स्वदेशी विमान जो आपका कौन सा है? तो एच टी टू, ठीक है, एच टी टू की अगर हम बात करते हैं तो एक ये दो सीट वाला एक कह सकते हैं प्राथमिक ट्रेनर विमान है जिसे एच ए एल ने जो है डिजाइन किया था। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित मिसाइल में से कौन सा भारत की पहली लंबी दूरी की एकाधिक लक्ष्य मिसाइल है? क्वेश्चन नंबर 347 है और इसका जवाब जो देते हुए चलिएगा, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारत की पहली लंबी दूरी की एकाधिक लक्ष्य मिसाइल है? तो दोस्तों याद रखिएगा यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा आकाश, ठीक है। आकाश जो है सतह से हवा में मार करने वाला है, मैंने आपको बता भी रखा है। तो आकाश जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ के द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? चलिए भाई, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ के द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण जो है किया गया था? 349 है और सभी लोग इसका जवाब जो देते हुए चलिएगा। तो तीन सौ उनचास का जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नाग। नाग जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि प्रतिष्ठित भारत तिब्बती सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी, भारत तिब्बती सीमा पुलिस आईटीबीपी द्वारा सीधे कॉम्बैट अधिकारी के रूप में भर्ती होने वाली पहली महिला अधिकारी का नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास करेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा?
चलिए भाई जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी प्रकृति। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जितने लोग सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। भारतीय सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर कौन है? भारतीय सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर जो है आपके कौन है? चलिए भाई क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर देखिए तीन सौ इक्यावन दिया गया और सभी लोग इसका जवाब जो देने का प्रयास करेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? चलिए क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यावन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो दोस्तों याद रखिएगा भारत के राष्ट्रपति सर्वोच्च, देखिए जो तीनों आपके होते हैं, जो तीनों बल होते हैं, सशस्त्र बल होते हैं, उनके जो है आपके सर्वोच्च कमांडर आपके जो हैं भारत के राष्ट्रपति होते हैं। ठीक है, इसका याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि अर्धसैनिक बल का प्रमुख बनने वाली पहली महिला का नाम बताइए। अर्धसैनिक बल का प्रमुख बनने वाली पहली महिला का नाम बताइए क्या है भाई? क्वेश्चन नंबर तीन सौ बावन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो दोस्तों याद रखिएगा अर्चना रामासुंदरम, अर्चना रामासुंदरम की अगर हम बात करते हैं तो ये पहली महिला आ, कह सकते हैं अर्धसैनिक बल का प्रमुख बनने वाली पहली महिला ना थी, तो अर्चना रामासुंदरम जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि डॉट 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 भारतीय नौसेना में शामिल होने वाले पहले महिला पायलट बनी थी। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरपन है, पहली महिला पायलट का नाम बताइए सभी लोग। तो शुभांगी स्वरूप, ठीक है, उत्तर प्रदेश में बरेली के रहने वाली थी ये, ठीक है, बरेली के रहने वाली, तो ये जो है बनी थी, तो यहाँ पर पहला पायलट बन गई है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। पूछा गया आपसे यहाँ पर कि शुभांगी स्वरूप, अभी जो बताया गया कि ये पहली महिला पायलट के रूप में भर्ती होकर के ये प्रथम महिला बनी थी, तो मैंने बता दिया, लेकिन ये कहाँ पर, नौसेना, थल सेना, वायुसेना या रॉ। तो अभी जस्ट आपको बताया गया भाई उत्तर प्रदेश की जो बरेली की रहने वाली शुभांगी स्वरूप है, भारतीय नौसेना में शामिल होने वाली पहली महिला पायलट बनी थी। पिछले क्वेश्चन में भी आपका डिस्कस किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भैया मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बॉडी बिल्डर कौन थे? किसका खिताब भाई? मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले भारत के पहले बॉडी बिल्डर कौन थे? तो दोस्तों याद रखिएगा मनुतोष रॉय। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनुतोष रॉय जो एक भारतीय बॉडी बिल्डर थे जो 1951 में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में ग्रुप यूनिवर्स में मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीता था और ये पहले भारतीय और एशियाई बॉडी बिल्डर बने थे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, अर्जुन पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय निशानेबाज कौन थे? अर्जुन पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय निशानेबाज जो है आपके कौन थे? इसका जवाब जो है देते हुए चलिएगा। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चलिए भाई जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है? तीन सौ छप्पन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो महाराजा करणी सिंह, ठीक है, अर्जुन पुरस्कार पाने वाले जो पहले निशाने भारतीय निशानेबाज थे उनका नाम था भाई महाराजा करणी सिंह। यह पुरस्कार भारत सरकार द्वारा खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को जो है दिया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी, नाइनटीन सिक्सटी वन में हुई थी, तो इसको याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि डॉट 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 पुरस्कार भारत सरकार के खेल मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित किया गया था। अभी जस्ट आपको बताया गया, तो I hope इसका आंसर तो सबको पता ही होगा। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है, चलिए फटाफट जवाब जो देते हुए चलिएगा। तो अर्जुन पुरस्कार, बिल्कुल सही बात सर, अर्जुन पुरस्कार जो है भारत सरकार के द्वारा जो है दिया जाता है, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। अब कई बार आपके पेपर में क्वेश्चन बन सकता है कि अर्जुन पुरस्कार में क्या-क्या मिलता है, तो अर्जुन पुरस्कार में एक तो पाँच लाख रुपए की राशि आपको मिलती है, ठीक है, पाँच लाख रुपए की राशि मिलती है, और अर्जुन की कांस्य प्रतिमा, ठीक है, अर्जुन की कांस्य प्रतिमा और एक प्रशस्ति पत्र जो है प्रदान किया जाता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार कौन सा है? भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार जो आपका कौन सा है? चलिए जवाब देखिए यहाँ पर तीन सौ अट्ठावन का आना शुरू हो गया है। तो भाई भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार जो आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार है, ठीक है, ज्ञानपीठ पुरस्कार है। तो ये चीज़ याद रखिएगा साहित्यिक पुरस्कार में। ये पेपर में हिंदी वाले क्वेश्चन में तो कुछ ज़्यादा ही आता है कि यामा के लिए जो है महादेवी वर्मा जी को मिल चुका है। दो हज़ार उन्नीस की अगर हम बात करते हैं, दो हज़ार उन्नीस में जो अभी हाल ही का है, तो ये ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मलयालम भाषा के नंबूदरी को दिया गया था और ये पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार था, ठीक है। और पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिला था फर्स्ट वाला, ये मिला था जी शंकर कुरूप को दिया गया था, ठीक है, जी शंकर कुरूप को दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, भारत और पाकिस्तान दोनों के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? चलिए इसका जवाब जो देते हुए चलिएगा। चलिए जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो तीन सौ उनसठ का जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, भारत और पाकिस्तान दोनों के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय कौन है भाई? तो भाई याद रखिएगा मोरारजी देसाई। पूरी बात बता दें, भारत और पाकिस्तान दोनों सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्राप्त करने वाले जो एकमात्र भारतीय थे मोरारजी देसाई थे। ये भारत के चौथे प्रधानमंत्री थे, फोर्थ नंबर के प्रधानमंत्री भी थे, ये चीज़ याद रखिएगा। उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में, उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो आपका वहाँ का पाकिस्तान का क्या भाई, निशान पाकिस्तान से इनको जो है नवाजा गया था, तो ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए, और भारत रत्न भी इनको नाइनटीन नाइन्टी वन में दिया गया था, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पर कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? ये तो सबको पता हो जाएगा। चलिए सभी लोग बताते हुए चलिएगा, इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा। जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले खिलाड़ी जो आपके कौन थे? तो दोस्तों याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो इसका ये हो गया सचिन तेंदुलकर। क्रिकेट इतिहास में मतलब इनको क्रिकेट का गॉड भी बोला जाता है, विश्व के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में गिने जाते हैं। भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजे गए थे दो हज़ार चौदह ईस्वी में, ठीक है, भारत रत्न से जो है दो हज़ार चौदह ईस्वी में नवाजे गए थे और सर्वोत्तम खिलाड़ी और सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी थे जो कि इनको ये मिला है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय अर्थशास्त्री कौन है? सबको पता हो जाएगा।
चलिए जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन काफ़ी लोग के जवाब देखिए आ रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। 1998 में, ठीक है, 1998 में जो इनको अमृत जो है बेसिकली नोबेल पुरस्कार मिला था। तो इसका जो है ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया है, इसको याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों याद रखिएगा, भारत में जो बेसिकली जो भारत के हैं या भारतीय मूल के जो व्यक्ति हैं, नंबर पहले नंबर पर जो पाए थे रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला था। रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है मिला था साहित्य के क्षेत्र में। सी वी रमन को मिल चुका है भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में। हरवर हरगोविंद खुराना जी को चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है। मदर टेरेसा को शांति के क्षेत्र में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को विज्ञान के क्षेत्र में, वेंकट रमन को रसायन विज्ञान के क्षेत्र में और शांति के क्षेत्र में कैलाश सत्यार्थी जी को जो है मिल चुका है अभी तक नोबेल पुरस्कार। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सार्वजनिक उपलब्धि के लिए भारत सरकार द्वारा अर्जुन पुरस्कार दिए जाते हैं। चलिए फटाफट जवाब जो देते हुए चलिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? चलिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? और धीरे धीरे देखिए यहाँ पर जवाब आना शुरू हो गया। तो तीन सौ बासठ में देखा जाए तो आपका खेल अर्जुन पुरस्कार अभी मैंने आपको बताया भाई 1961 से स्टार्ट हुआ, तो अर्जुन पुरस्कार जो है खेल में दिया जाता है, तो ये चीज़ जो है याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरसठ दिया गया है कि 1962 में स्थापित डॉक्टर बी सी रॉय पुरस्कार मुख्य रूप से किस क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने वाले प्रख्यात व्यक्तियों को दिया जाता है। तीन सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास करेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है? तीन सौ तिरसठ की बात करते हैं तो चिकित्सा के क्षेत्र में, ठीक है, चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। शांति स्वरूप भटनागर वार्षिक पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए दिया जाता है? शांति स्वरूप भटनागर वार्षिक पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में जो है दिया जाता है? क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौंसठ है, सभी लोग इसका जवाब जो देते हुए चलिएगा। तो शांति स्वरूप भटनागर, देखो नाम से ही पता चल जा रहा है शांति स्वरूप भटनागर वार्षिक, तो भटनागर की अगर शांति स्वरूप की अगर हम बात करते हैं तो ये हो जाएगा प्रत्येक वर्ष जो है विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में, ठीक है, विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में दिया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। इसका मूल उद्देश्य क्या है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देना है और जितने भी वहाँ पर जो असाधारण प्रतिभा के जो धनी लोग हैं उनको जो है सम्मान पुरस्कार ये देना है। अगला क्वेश्चन, दादा साहब फाल्के पुरस्कार सबको पता है भाई किस क्षेत्र से संबंधित है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों याद रखिएगा सिनेमा के क्षेत्र से, ठीक है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है सिनेमा के क्षेत्र से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सबसे पहले देविका रानी, ये कई बार मैं आपको समझा भी चुका हूँ, पढ़ा भी चुका हूँ।
देविका रानी को जो है सबसे पहले जो है ये पुरस्कार से सम्मानित, संबोधित, सम्मानित जो है किया गया था, तो ये चीज़ याद रखिएगा। दादा साहब फाल्के को भारतीय सिनेमा का महापिता पिता भी कहा जाता है और ये भारतीय सिनेमा जगत के सर्वोच्च पुरस्कार भी माना जाता है, भारतीय सिनेमा जगत का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है इससे सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? अभी मैंने आपको बताया पिछले वाले क्वेश्चन में, तो आई होप इसका जवाब तो आराम से दे सकते हैं। फिर से आप लोग जवाब जो दे, तब भी आप लोग जवाब जो देते हुए चलिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, तो भाई याद रखिएगा देविका रानी, ठीक है। देविका रानी जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से जुड़ा है? सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है बट कोई बात नहीं, जवाब जो देते हुए चलिएगा। तो भैया सिनेमा के क्षेत्र से, तो यहाँ पर ज़्यादा जोर देने की जरूरत नहीं है दिमाग पे इस पर। तो यहाँ पर जितने लोग सिनेमा के क्षेत्र में जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपलब्धि के लिए दिया जाता है? क्वेश्चन नंबर तीन सौ अड़सठ है, जवाब जो देते हुए चलेगा। तो भैया दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है, सबको पता है, फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। चलिए एक ही क्वेश्चन कई बार रिपीट होगा बट कोई बात नहीं। छः बजकर तीस मिनट पर, यानी कि थोड़ा सा टाइम बचा है, रेस्ट वेस्ट कर लीजिए, खाना पीना नाश्ता वास्ता करना हो कर लीजिए। तो छः बजकर तीस मिनट पर अनअकैडमी पर अगली क्लास चलेगी। प्रोफाइल का लिंक नीचे दिया ही गया है, साथ ही साथ देखिए कमेंट बॉक्स में मैंने क्लास का भी लिंक दे दिया है, तो उस क्लास में अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो छः बजकर तीस मिनट पर आप सभी लोग क्लास में ज़रूर से ज़रूर जुड़ने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। ठीक है, तो आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं आप सभी से छः बजकर तीस मिनट वाली क्लास में। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत, धन्यवाद। क्लास में जुड़ने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।